आज आपको हम एक ऐसे मॉल के बारे में बताएंगे जहां पर मुफ्त में कपड़े मिलते हैं। उस मॉल में आपको बस जाना है और शॉपिंग करके आना है, पैसे देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको जैसे कपड़े, जूते, चप्पल लेने हों आप अपने नाप का ले सकेंगे, जिसके लिए आपको कोई राशि वहां पर नहीं देनी होगी। जैसी बातें मॉल के बारे में हम कह रहे हैं वैसा ही मॉल का नाम भी है। जी हाँ, अनोखा मॉल के बारे में आज आपको हम बताएंगे अपने इस पूरे सेगमेंट में, जहां पर स्कूल यूनिफॉर्म हो, शादी ब्याह के लिए कपड़े हो, कहीं घूमने जाना हो या फिर मौसम ठंड का हो, कोई भी आप ड्रेस लीजिए, जुत्ता-चप्पल लीजिए, आपको एक रुपए भी वहां नहीं देने हैं। तो अनोखा मॉल है कहाँ पर और क्यों यहाँ पर मुफ्त में कपड़े मिल रहे हैं आपको बताते हैं, क्योंकि शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति हो जिसे शॉपिंग करना पसंद ना हो और वो भी तब जब आपको उसके लिए एक रुपए भी खर्च ना करने पड़े। तो चलिए आगे सेगमेंट में देखिए इस अनोखे मॉल के बारे में कि आखिर ये मॉल है कहाँ और क्यों यहाँ पर इतना आ, सब कुछ ऑफर में मिल रहा है। अब नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट अजब गजब में और मैं आपके साथ वंदना पांडे। क्या कभी आपको ऐसा सपना आया है कि आपको सिर्फ एक रुपए भी ना देने पड़े और नए कपड़े मिल जाएं, नए जूते चप्पल मिल जाए, ये सब कुछ आपको मुफ्त में मिल जाए? अब आप बोलेंगे कि ऐसा सपना कैसे आएगा? हाँ, कोई गिफ्ट कर दे, कोई दूसरा सामने वाला शॉपिंग करा दे तो ये बात अलग है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे मॉल के बारे में बताएंगे जहां पर आपको मुफ्त में कपड़े मिल रहे हैं और ये मॉल कहीं और नहीं बल्कि लखनऊ में है। जी हाँ, उसी लखनऊ में जिसे नवाबों का शहर कहा गया है। लखनऊ का ये अनोखा मॉल, वहाँ पर एक एक व्यक्ति के लिए ज़रूरी सामान आपको मिल जाएगा और ये मॉल सबके लिए ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए क्योंकि इस मॉल में आप कपड़े दे भी सकते हैं और मुफ्त में कपड़े ले भी सकते हैं। इन दोनों ही चीज़ों के लिए आपको कोई चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, ऐसे में जो बड़े लोग होते हैं वो अपने कपड़े जो भी ज़रूरतमंद लोग पहन सके, उन पर वो अच्छा लगे, वो कपड़ा लाकर इस मॉल में दान दे देते हैं। वहीं से ज़रूरतमंद लोग अपने लिए नाप के अपने कपड़े लेकर चले जाते हैं। जूता चप्पल हो या फिर कोई भी चीज़ हो, वहाँ सब कुछ मॉल में मुफ्त में मिलता है। वैसे तो अब आप बोलेंगे कि ये कोई नई बात नहीं है, ये तो हम बाहर भी कर सकते हैं, हर शहर में होता है। लेकिन आप ये देखिए कि नवाबों के शहर में वैसे लोगों को भी नवाबों जैसा इज्जत दिया जा रहा है, जिन्हें किसी किसी शहर में तो पूछा तक नहीं जाता। अगर आप नज़र दौड़ाएंगे तो कई बार तो उन्हें लोग बेइज्जती करते हुए नज़र आते हैं, उनका तो प्रशासन भी कभी पुलिस उन पर डंडे बरसाते हुए नज़र आती है और वैसे लोगों को नवाबों के शहर में नवाबों जैसा उनका ध्यान रखा जा रहा है। मतलब यह है कि शहर में अनोखा मॉल इसलिए खुला है ताकि जिनके पास एक्स्ट्रा कपड़े हैं, जिन्हें उस कपड़े की ज़रूरत नहीं है, वो लाकर उस मॉल में दान दे दें और फिर उस मॉल में रिक्शा वाला, ठेला वाला, जो भी गरीब लोग हैं, जिन्हें भी ज़रूरत हो, वो वहाँ जाकर अपने नाप के कपड़े ले लें, जुत्ता-चप्पल जो भी कुछ लेना चाहें वहाँ से वो प्राप्त कर सकते हैं। उनका भी शॉपिंग मॉल में जाकर खरीदारी करने का जो सपना होता है वो पूरा हो सके। इस मॉल में गरीबों के लिए स्कूल यूनिफॉर्म, कंबल और रजाई भी उपलब्ध कराई जाती है। लखनऊ के रहीम नगर इलाके में इस अनोखा मॉल को खोला गया है।
जहां ज़रूरतमंद लोग बिना किसी झिझक के जाते हैं और अपने लिए ऊनी कपड़े, स्कूल यूनिफॉर्म, कंबल, रजाई ये सब कुछ मुफ्त में लेकर आते हैं। इसके लिए उन्हें कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ज़रूरतमंद लोगों में मजदूर, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग, रिक्शा चालक, ये सभी लोग शामिल रहते हैं। इस मॉल में उन्हें काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा कुछ मिल जाता है जो उनके काम का हो और ये सब कुछ मुफ्त में मिलता है। इससे उनकी काफ़ी ज़्यादा मदद भी होती है। करीब पाँच साल से इस अनोखा मॉल को चलाया जा रहा है। आप सोच सकते हैं अभी तक कितने लोगों को इससे फ़ायदा हुआ होगा। मॉल के संचालक का नाम डॉक्टर अहमद रज़ा खान है, जिन्होंने मॉल को इस उद्देश्य से खोला है कि किसी को कोई परेशानी ना हो। मॉल में जाकर गरीब लोग भी खुश हो सके और उन्हें भी जैसे बड़े-बड़े लोग शॉपिंग मॉल में जाकर खरीदारी करते हैं, उनका भी वो शौक पूरा हो सके। अनोखा मॉल में गरीबों के लिए कपड़े, सैंडल, सूटकेस, स्कूल यूनिफॉर्म, कंबल और रजाई की भी व्यवस्था की गई है, जो कि उन्हें मुफ्त में दिया जाता है। पिछले साल की अगर हम बात करें तो करीब तीन हज़ार से चार हज़ार ज़रूरतमंद लोगों ने इस मॉल से कपड़े खरीदे थे। कपड़े लेने वालों में ज़्यादातर रिक्शा वाला, मजदूर और झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोग शामिल थे। तो वहीं मॉल में कपड़े दान करने में सबसे ज़्यादा आके डॉक्टर रहते हैं। तो वहीं जब शुरुआती दौर की अगर हम बात करें तो संचालक का कहना है कि शुरुआती दौर में शहर के लोगों को थोड़ा जागरूक करने में प्रॉब्लम आई थी, परेशानी हुई थी, लेकिन अब पाँच साल हो चुका है। ऐसे में जब भी लोगों को लगता है कि अब उनके कपड़े उनके पहनने लायक नहीं बचे हैं, लेकिन वो कोई और पहन सकता है, वो खुश हो सकता है, लेकिन हाँ कपड़े फटे पुराने नहीं होने चाहिए, अच्छा लगना चाहिए देखने में, तो वैसे कपड़े लाकर वो मॉल में दान दे देते हैं, जिससे ज़रूरत अनुसार लोग ले जाते हैं। तो अब आप बताइए, आप इस अनोखे मॉल को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया साझा कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।